भारत और श्रीलंका के बीच खेले गए पहले वनडे मैच में भारतीय टीम ने श्रीलंकाई टीम को सड़सठ रन से हरा दिया। मैच के असली हीरो रहे टीम इंडिया के दिग्गज बल्लेबाज विराट कोहली, जिन्होंने सत्तासी गेंदों पर बारह चौके और एक छक्के की मदद से 113 रनों की शतकीय पारी खेली। विराट को उनके शानदार प्रदर्शन की बदौलत प्लेयर ऑफ the match से नवाजा गया। मैच के बाद उन्होंने अपनी बीवी Anushka शर्मा से मतभेद रखने को लेकर चौंकाने वाला खुलासा किया है। दरअसल टीम इंडिया के आक्रामक बल्लेबाज सूर्य कुमार यादव ने बीसीसीआई टीवी पर विराट कोहली का एक इंटरव्यू लिया है। इंटरव्यू के दौरान सूर्य कुमार ने विराट कोहली से पूछा कि आप अपने करियर के सबसे बुरे दौर से कैसे वापस आए। ऐसे में विराट कोहली ने बताया कि वह फ्लॉप होने के बाद हर पल हताश रहते थे, हर पल एक खौफ सा महसूस करते थे। इस चौंतीस वर्षीय खिलाड़ी ने आगे बताया कि करियर के बुरे दौर में वह अपनी बीवी Anushka शर्मा के साथ भी काफी चिड़चिड़े हो गए थे और छोटी-मोटी बातों से गुस्से से भड़क उठते थे। हालांकि उस दौरान इस महान खिलाड़ी ने खुद एहसास किया कि वह अपने करीबी और चाहने वालों के साथ अच्छा व्यवहार नहीं कर रहे हैं। ऐसे में विराट कोहली ने अपनी असफलताओं को कबूल किया और दो कदम पीछे हट गए। फिर उन्होंने 2022 एशिया कप से पहले खुद को तरोताजा किया, जिसके बाद सब कुछ बदल गया। सूर्य कुमार के साथ वार्तालाप करते हुए विराट ने कहा कि मैं अपने क्रिकेट से बहुत दूर था, मेरा लगाव, मेरी चाहत हावी हो गई थी। तभी मुझे एहसास हुआ कि मैं जो हूं उससे दूर नहीं हो सकता। मुझे खुद के प्रति ईमानदार रहना होगा। अगर मैं अच्छा नहीं खेलता हूं तो अपनी कमजोरियों को स्वीकार करना होगा। गौरतलब है कि खराब फॉर्म से उभरने के बाद एशिया कप से लेकर टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप तक विराट कोहली का बल्ला जमकर बरसा था। वह ऑस्ट्रेलिया में खेले गए टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप में सबसे ज्यादा रन बनाने वाले बल्लेबाज रहे। इस मेगा टूर्नामेंट में उन्होंने छह मैच खेलते हुए अट्ठानवे दशमलव छह छह की जबरदस्त औसत से दो सौ छियानवे रन ठोके। वहीं साल के अंत में उन्होंने बांग्लादेश के खिलाफ तीसरे वनडे में शतक जड़ा और अब नए साल का आगाज भी विराट कोहली ने शतक के साथ ही किया है। अपने वनडे करियर में विराट 45 शतक जड़ चुके हैं। इसके साथ ही इंटरनेशनल करियर में उनके नाम तिहत्तर शतक हैं। दोस्तों, क्रिकेट से जुड़ी तमाम खबरें लगातार प्राप्त करने के लिए crictoday टीवी को अभी सब्सक्राइब करें। खबर पसंद आई तो इसे शेयर करना बिल्कुल भी ना भूलें। फिलहाल के लिए धन्यवाद।